स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल Technical Dilshad में। और आज इस video में आपको ये बताऊंगा, अगर आप प्ले स्टोर से किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं या फिर आप प्ले स्टोर से किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं और आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि यहाँ पर आप हमारे मोबाइल की स्क्रीन देख सकते हैं। मैं यहाँ पर अगर इंस्टॉल पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का एक पॉपअप सा आ रहा है और यहाँ पर हम प्ले स्टोर से किसी भी एप्लीकेशन को अगर इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं तो इंस्टॉल नहीं हो रहा है और यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का एक पॉपअप सा आ रहा है। अब यहाँ पर हम इस प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं, ये आपके मोबाइल पर क्यों आ रही है और अगर आपके पास ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है तब भी इस video को लास्ट तक देखेगा, क्योंकि हो सकता है ये प्रॉब्लम आपको फ्यूचर में आ सकती है। अब यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं, अगर हम यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये इंस्टॉल नहीं हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है और अगर ये प्रॉब्लम हमें आ रही है तो इस प्रॉब्लम को हम ठीक कैसे कर सकते हैं, ये जानने के लिए हम यहाँ पर इस video को स्टार्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो हमारे मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रही है ये इस वजह से आ रही है क्योंकि हमने यहाँ पर बैकग्राउंड में एक अलग से थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रखा है, जिस एप्लीकेशन का काम है हमारे मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्ड करना। अगर मैं यहाँ पर नोटिफिकेशन में आता हूँ, आप यहाँ पर नोटिफिकेशन में हमारी ये एप्लीकेशन देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को बैकग्राउंड में ओपन करने की वजह से प्ले स्टोर से हम किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं। अब ऐसे में हमें यहाँ पर प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए या फिर किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए या फिर पेमेंट करने के लिए क्या करना होगा, हमें यहाँ पर सबसे पहले अपने होम पेज में आ जाना है और यहाँ पर ये जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग का एक पॉपअप सा है और यहाँ से हम इसे ऐसे पकड़ने के बाद यहाँ पर ड्रॉ कर देते हैं। अब यहाँ पर जो हमारा पॉपअप है वो यहाँ पर बंद हो चुका है, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऐप हमारे बैकग्राउंड में अभी भी चल रहा है। स्क्रीन रिकॉर्डर को हमें एंड करने के लिए नोटिफिकेशन में एक बार ऐसे स्लाइड करना होगा और यहाँ पर एग्जिट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग था वो भी बंद हो चुका है। अब हम एक बार नीचे से यहाँ पर ऐसे स्वाइप करते हैं तो यहाँ पर अभी भी बैकग्राउंड में हमारा स्क्रीन रिकॉर्डर ऐप चालू है, तो यहाँ पर हम इसे बंद कर देते हैं। अब यहाँ पर जो हमारा स्क्रीन रिकॉर्डर ऐप है वो भी हमने यहाँ पर बंद कर दिया है। अब हम यहाँ पर पावर बटन को कुछ समय के लिए होल्ड करते हैं और यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पर पावर ऑफ, रीस्टार्ट या फिर इमरजेंसी मोड आ चुका है। हम यहाँ पर एक बार रीस्टार्ट पर क्लिक करते हैं और अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमारा फोन रीस्टार्ट हो रहा है। जब तक हमारा फोन रीस्टार्ट होता है तब तक हम बिल्कुल हल्का सा थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो हमारा फोन है वो रीस्टार्ट होने के बाद ओपन हो चुका है। हम यहाँ पर अपने फोन में अपना पासवर्ड वगैरह डालने के बाद इसे ऑन कर लेते हैं। अब हमने यहाँ पर फोन में अपना पासवर्ड वगैरह डाल लिया है। हम यहाँ पर ओके पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर हमारा जो फोन है वो रीस्टार्ट होने के बाद यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब हम यहाँ पर प्ले स्टोर को एक बार ओपन कर लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन किया तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। हम यहाँ पर रैंडमली किसी भी एप्लीकेशन को एक बार सर्च कर लेते हैं। हम यहाँ पर गूगल फाइल ट्रांसफर को सर्च करते हैं और यहाँ पर फाइल बाय गूगल ऐप आ चुका है। हम यहाँ पर इसे इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब हमारी जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। हमारे प्ले स्टोर में एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है। इसी तरह अगर आपके पास प्ले स्टोर से किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते वक्त या फिर डाउनलोड करते वक्त या फिर पेमेंट करने पर इस तरह का कोई पॉपअप आता है या आप नहीं कर पाते हैं तो सिंपल आपको अपने मोबाइल का जो स्क्रीन रिकॉर्डर है उसे बंद करने के बाद उसे रीस्टार्ट कर देना है और आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। मुझे उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा और हमारी यह वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।